हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे आप बड़े क्रिएटर हों और चाहे आप छोटे क्रिएटर हों, दोनों के लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको उन दो गलतियों के बारे में बताने वाला हूं जिसको करने से आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। और अगर आपका चैनल मोनेटाइज है और आप इन गलतियों को करते हैं तो आपका चैनल डीमोनेटाइज भी हो सकता है, मतलब आपके चैनल पर जो एड्स आती हैं वो भी बंद हो जाएंगी, आपका चैनल का Monetization है वो ऑफ हो जाएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट करें और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें अपना पूरा पूरा सपोर्ट दें। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली गलती है misleading metadata. इसके अंदर मेनली चार चीज़ें होती हैं, थंबनेल, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स। जैसे मान लीजिए आपने कोई वीडियो बनाई और उसके ऊपर अंदर आप कुछ और दिखा रहे हैं उसके अंदर, और उसमें आपने थंबनेल कुछ और लगा दिया, तो ये misleading metadata होता है, ऐसा आपको नहीं करना है। और जैसे मान लीजिए आप टाइटल की बात करते हैं, जैसे आपने दस पंद्रह वीडियोस अपने चैनल के ऊपर डाल रखी हैं और उन सबका टाइटल आपने सेम रख दिया है, तो आपको ऐसे सेम भी नहीं रखना है। जैसे मान लीजिए आपकी ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड चैनल है, आप ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं कि ऑनलाइन पैसे कैसे कमाएं, तो अगर आप ऐसा चैनल है आपका और आप इसकी वीडियो बनाते हैं और आप उसके सारे टाइटल्स में आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आपके टाइटल सेम भी हैं तो उसमें आप डेट चेंज कर सकते हैं, डे चेंज कर सकते हैं, तो ऐसा करने से आपका वो misleading metadata नहीं होगा। तो आपको ये इसमें चेंजेस करने चाहिए टाइटल में। उसके बाद डिस्क्रिप्शन आता है। अब डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, बहुत ही अनवांटेड टैग्स लगा देते हैं। जैसे आप वीडियो में बता रहे हैं कि ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं और डिस्क्रिप्शन में आप टैग लगा रहे हैं कि यूट्यूब पर थंबनेल कैसे लगाएं, यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, यूट्यूब पे एंड स्क्रीन कैसे लगाएं, आई बटन कैसे लगाएं, इस तरह के अनवांटेड टैग जिनका उस वीडियो से कोई रिलेशन ही नहीं है, उस तरह के टैग आप अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी misleading metadata है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे आता है टैग्स। टैग्स में क्या करते हैं लोग, काफ़ी सारे टैग्स लगा देते हैं, कहीं तो बड़े-बड़े क्रिएटर्स के नाम अपने टैग्स में लगा देते हैं वीडियो के टैग्स के अंदर, और वीडियो के टॉपिक कुछ और होता है उसमें भी टैग्स में कुछ और लगा देते हैं। जो वायरल टैग्स हो रखे होते हैं उन्हें वो उसमें लगा देते हैं और बड़े-बड़े क्रिएटर्स के नाम उसमें लिख देते हैं। ऐसा भी आपको नहीं करना, ये भी misleading metadata की कैटेगरी में आता है। अगर आप ऐसी गलतियाँ करते हैं तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो दूसरी गलती क्या करते हैं कि आप किसी की भी वीडियो का कंटेंट उठा के अपनी यूट्यूब चैनल के ऊपर डाल देते हैं, मतलब आप किसी का भी कंटेंट कॉपी करते हैं और आपको चाहे कॉपीराइट स्ट्राइक भी ना मिले तब भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। जैसे मान लीजिए आप कोई मूवी देख रहे हैं थिएटर में और उसे आप अपने मोबाइल से रिकॉर्ड कर लेते हैं और आप सोचते हैं अब ये मेरा कंटेंट है और आप अपने चैनल पे डाल देते हैं, या फिर आप कोई न्यूज़ देख रहे हैं या फिर कोई टीवी सीरियल देख रहे हैं, आप उसको अपने मोबाइल से रिकॉर्ड कर लेते हैं और उसे यूट्यूब चैनल पर डाल देते हैं और आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आती, क्योंकि वो तो जब ही आएगी जब सामने वाले को पता लगेगा कि आपने उसका कंटेंट यूज़ किया है। तो अगर इस केस में इस तरह की वीडियो आप बना के डालते हैं तो ये गलती भी आपको नहीं करनी है, क्योंकि जब आप अपने चैनल को Monetization के लिए भेजेंगे उस टाइम आपका जो चैनल है वो रिजेक्ट हो जाएगा, उसका Monetization, उसमें ये एरर आएगी कि आपने reused content की वजह से आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है। तो आपको ये दोनों गलतियां नहीं करनी है। अगर आप इन दोनों गलतियों को करेंगे तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो डीमोनेटाइज हो जाएगा, और अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आप उसे Monetization के लिए भेजेंगे तो वो मोनेटाइज नहीं होगा। तो आप इन दोनों गलतियों को अवॉइड करना है, इनसे दूर रहना है, इनसे बचना है। उम्मीद करता हूँ आपको दोनों चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.